जय गुरुदेव। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठ ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिक पंचांग प्रस्तुत करते हैं। आज दिनांक 9 फरवरी सन 2024 है। महर्षि संवत्सर 107 चल रहा है। विक्रम संवत 2080 के अंतर्गत उत्तरायण, शिशिर ऋतु, माघ मास, कृष्ण पक्ष की आज चतुर्दशी तिथि सात बजकर ग्यारह मिनट प्रातः पर्यंत रहेगी। तत्पश्चात अमावस्या तिथि शुरू होगी। आज दिन शुक्रवार है। आज श्रवण नक्षत्र है ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट रात्रि पर्यंत। तत्पश्चात धनिष्ठा नक्षत्र शुरू होगा। आज व्यतिपात योग है सात बजकर तीस मिनट रात्रि पर्यंत। तत्पश्चात बरियान योग शुरू होगा। आज शकुनीकरण है सात बजकर ग्यारह मिनट प्रातः पर्यंत। तत्पश्चात चतुष्पद करण शुरू होगा। आज सूर्योदय छः बजकर उनतीस मिनट प्रातः है। सूर्यास्त का समय पाँच बजकर इकतीस मिनट सायं है। राहु काल दस बजकर तीस मिनट से प्रारंभ होकर दस बजे दिन तक रहेगा। विशेष में आज मौनी अमावस्या और इसका स्नान दान का विशेष महत्व होता है। इसी क्रम में द्वादश राशियों का फल। सर्वप्रथम मेष राशि। आप अपने अंदर बहुत ही आत्मविश्वास और करेंगे। अपने हर कार्य को लगन से करने की ललक रहेगी और अच्छे परिणाम भी हासिल होंगे। संतान का कोई खास कार्य बन जाने से मन में प्रफुल्लता और उत्साह रहेगा। आपकी ही कुछ लापरवाही और लेट लतीफ़े के कारण महत्वपूर्ण कार्यों में व्यवधान आएगा। आय बढ़ने के साथ साथ खर्च भी बढ़ जाएंगे, जिसकी वजह से सेविंग करना मुश्किल होगा। भाइयों के साथ संबंधों में मजबूती बना करके रखें। मार्केटिंग तथा जनसंपर्क का दायरा बढ़ाएं। साथ ही सफलता पाने के लिए व्यवसाय संबंधित छोटी-छोटी बारीकियों पर ध्यान देने की जरूरत है। वृषभ राशि, कोई सुखद समाचार मिलने से दिन प्रसन्नमय रहेगा। किसी प्रभावशाली व्यक्ति के संपर्क के माध्यम से आपके कई कार्य पूर्ण होंगे और कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी। कर्मचारियों से पूरी मदद मिलेगी। आपका वर्चस्व बना रहेगा। इस समय फायदेमंद संभावनाएं बनेगी। इन सकारात्मक परिस्थितियों का सदुपयोग कर लें। मार्केटिंग संबंधी कामों में लापरवाही बिल्कुल ना करें। मिथुन राशि, घर में खास मेहमानों के आने से काफ़ी व्यस्तता रह सकती है। आज आप प्रतिदिन के कार्य को व्यस्त दिनचर्या में से कुछ समय सुकून और मौज मस्ती के लिए भी निकाल लेंगे। संतान की तरफ से भी कोई शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। विद्यार्थी अपनी पढ़ाई से विमुख हो सकते हैं। इस समय उनका ध्यान बाहरी गतिविधियों तथा मौज मस्ती में लग सकता है। कुछ लोग आपको भावनात्मक रूप से कमजोर करने के लिए अफवाहें फैलाएंगे। ऐसे लोगों से सावधान रहना जरूरी है। दिन के शुरुआत में भागदौड़ रहेगी। दोपहर बाद अचानक काम बनने शुरू हो जाए। कर्क राशि, बड़े लोगों के गाइडेंस में रहें। इससे पारिवारिक समस्याओं को धैर्य और संयम से सुलझाने में सफल रहेंगे। घर के बदलाव संबंधी मामलों पर बातचीत हो सकती है जो सकारात्मक रहेगी।
फालतू खर्चों पर कटौती करें। बजट बिगड़ने से समस्याएँ बढ़ सकती हैं। घर के बड़े लोगों के सम्मान का ध्यान रखें। आपको अपनी वाणी और व्यवहार में थोड़ा लचीलापन लाने की ज़रूरत है। भावुकता में अपना नुकसान ना करें। अपने बिजनेस में काम करने के तरीकों में बदलाव करने से नई संभावनाएँ और मौके मिल सकते हैं। दूर स्थान के लोगों से कांटेक्ट करते वक्त सावधान रहने की ज़रूरत है। ऑफिस में छोटी सी गलती की वजह से मुश्किलें बढ़ सकती हैं। अधिकारियों से मदद लेना उचित रहेगा। सिंह राशि, नज़दीकी रिश्तेदारों और दोस्तों के साथ मेल मुलाकात होगी। दृढ़ निश्चय होकर काम करने से सफलता मिलेगी। शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ महसूस करेंगे। इस समय यात्रा से परेशानी होगी, इसलिए यात्रा की योजनाएँ ना बनाएँ। अपने कार्य पर ध्यान देना जरूरी है। कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो उसे पूरा करना जरूरी है। कन्या राशि, दैनिक दिनचर्या तथा अपने पसंदीदा कामों को अहमियत दें। इससे मानसिक सुकून मिलेगा। घर में रखरखाव के कामों में मदद मिलेगी। किसी करीबी के साथ मेल मिल बैठकर अपने दुख बटाएं, बांटेंगे। इससे कोई सॉल्यूशन भी निकलेगा। जल्दबाजी न करें। अनुभव की कमी के कारण काम अटक सकते हैं। नज़दीकी लोग आपकी भावनाओं का नाजायज फायदा उठाएँगे। विवादों में शांत रहना ही उचित है। कारोबार बढ़ने की संभावनाएं हैं। पूरे मन से कोशिश करें। ज़्यादा सोच विचार करने से उपलब्धियां हाथ से निकल सकती हैं। तुला राशि, व्यस्तता रहेगी लेकिन आपको उचित परिणाम भी मिलेंगे। दूसरों से आगे निकलने की चाहत कार्य क्षमता को बढ़ाएगी। विद्यार्थियों की अपनी पढ़ाई में रुचि बनी रहेगी। बच्चों से संबंधित किसी भी समस्या को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने का प्रयास करें। दूसरों के मामले में न उलझें, इससे आपके स्वाभिमान को ठेस पहुंच सकती है। वृश्चिक राशि, दिन की शुरुआत बहुत ही बेहतरीन रहेगी। किसी नज़दीकी मित्र का सुझाव व सलाह आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होगा। सामाजिक गतिविधियों में आपका रुझान बना रहेगा। नए संपर्कों के माध्यम से कुछ बेहतरीन जानकारियाँ मिलेंगी और फायदेमंद भी रहेंगी। किसी भी तरह का लेन देन करते समय जल्दबाजी न करें। बेहतर होगा किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह अवश्य लें, क्योंकि निवेश संबंधी मामले में कुछ असमंजस की स्थिति रहेगी। कुछ लोग जलन की भावना से आपकी आलोचना करेंगे, सावधान रहें। बिजनेस संबंधी गतिविधि सुचारू रूप से चलती रहेंगी। वरिष्ठ लोगों द्वारा आपको उचित सलाह और सुझाव भी मिलेंगे। मीडिया, कंप्यूटर आदि जैसे व्यवहार में रिपीट मीडिया, कंप्यूटर आदि जैसे व्यवसाय में बेहतरीन सफलता मिलेगी। सरकारी सेवारत लोगों को कोई दूर दराज की ऑफिशियल यात्रा पर जाना पड़ सकता है। धनु राशि, पारिवारिक जनों के बीच उचित सामंजस्य बने रहने से कोई विशेष समस्या हल हो सकती है। दैनिक कार्यों को भी सुगमता से पूरा करने का प्रयास करेंगे। घर में मेहमानों के आगमन से खुशी भरा माहौल रहेगा और विशेष मुद्दों पर भी वार्तालाप होगा।
किसी बाहरी व्यक्ति द्वारा कोई बनाया गया काम बिगड़ने से मन दुखी रहेगा। इस समय भावनाओं में न आकर प्रैक्टिकल तरीके से व्यवहार करें। संतान की गतिविधियों पर नज़र रखें तथा उनका मार्गदर्शन करते रहें। मकर राशि, आपका कोई व्यक्तिगत काम आज सफलतापूर्ण संपन्न होगा, जिससे आपके अंदर खोया हुआ आत्मविश्वास पुनः जागृत होगा। इस समय ग्रह गोचर आपके पक्ष में है, किसी विशिष्ट व्यक्ति का सहयोग भी आपको मिलेगा। ध्यान रखिए, किसी भी पर जल्दबाजी विश्वास करना अथवा भावुकता की वजह से आपको धोखा मिल सकता है। किसी भी मेलजोल या मीटिंग संबंधी कार्यों में बातचीत करने से पहले रूपरेखा अवश्य बनाएं। कुंभ राशि, आज कुछ सुखद घटनाएं होंगी। रुकी हुई पेमेंट आ जाने से राहत मिलेगी और आर्थिक स्थिति भी बेहतर होगी। किसी धार्मिक संस्था में सेवा संबंधी कार्यों में आपका विशेष योगदान रहेगा। बच्चों से संबंधित कोई समस्या हल होने से राहत महसूस करेंगे। निर्णय लेने में जल्दबाजी न करें। ज़रूरत से ज़्यादा किसी पर विश्वास करना आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है, इसलिए सतर्क रहें। अपनी चीज़ें व्यवस्थित रखें। लेन देन संबंधी मामले को स्थगित रखना उचित रहेगा। कारोबारी परिस्थितियां कुछ बेहतर होंगी। विदेश संबंधी व्यवसाय में पुनः गति आएगी। मीन राशि, समय कुछ मिले जुले प्रभाव वाला रहेगा। सावधानी से कार्यों को अंजाम देने से बेहतर परिणाम मिलेंगे। युवा वर्ग को भी अपने कैरियर अथवा प्रोजेक्ट से संबंधित सफलता मिलने की उचित संभावना है। घर के रखरखाव और उचित व्यवस्था बनाए रखने में भी आपका उचित योगदान रहेगा। किसी भी तरह के वाद विवाद की स्थिति से खुद को दूर रखना ही उचित है। इस समय व्यक्तिगत अथवा पारिवारिक संबंधी कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय नहीं ले तो अच्छा है। मानहानि की स्थिति से बचने के लिए अपने स्वभाव में संयम और सहजता बनाए रखें। अपनी व्यवसायिक योजनाओं में किसी अपरिचित व्यक्ति को शामिल न करें। कार्यस्थल पर अपनी उपस्थिति बनाए रखने की व्यवस्था बनी रहेगी। यह रहा आज का दैनिक पंचांग एवं द्वादश राशियों का फल। इसी के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव, जय महर्षि।